आज हम बनाएँगे काबुली चने की चाट। मैंने 200 ग्राम चने लिए हैं। चनों को मैंने ओवरनाइट सोक कर लिया है और पानी ड्रेन कर दिया है। हम इन्हें उबाल लेंगे। एक कुकर लेंगे और इसमें हम चने डाल देंगे। मैंने चने डाल दिए हैं। इसमें हम पानी डालेंगे। तीन चार गिलास पानी मैंने डाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक। अब इसमें जाएगा एक पिंच या one eight teaspoon baking soda. Baking soda डालना ऑप्शनल है, इससे चने जल्दी गल जाते हैं और एकदम सॉफ्ट बनते हैं। कुकर की लिड लगा देंगे और पाँच छः विसल आने तक हम इसे पकाएँगे। आप अपने कुकर के हिसाब से विसल लगाइए। चने बॉयल हो गए हैं, मैंने इन्हें ड्रेन कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। एक पैन में हम तेल लेंगे। तेल मैंने ऑलमोस्ट हंड्रेड ग्राम लिया है। तेल हल्का गर्म हो गया है, तब हम इसमें प्याज डाल देंगे। ये मैंने एक प्याज को बारीक कट कर लिया है। इसे हम तेल में फ्राई करेंगे। प्याज को हम लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे, जब तक इसमें हल्का सा गोल्डन कलर ना आ जाए। प्याज का हल्का सा गोल्डन कलर हो गया है। इसमें हम ऐड करेंगे तीन चार कटी हरी मिर्च। इन्हें भी थर्टी सेकेंड के लिए सौते कर लेंगे। इसमें जाएगा वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। एक मिनट के लिए इसे हम फ्राई कर लेंगे। इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। आधा टीस्पून से कुछ कम हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून कुटी मिर्च, आधा टीस्पून भुना जीरा पाउडर, वन फोर टीस्पून नमक ऐड करेंगे। इसमें हम एक टेबल स्पून पानी डालेंगे और मसालों को अच्छी तरह भून लेंगे। मसालों को कम से कम तीन से चार मिनट तक लगातार भूनें। बीच बीच में एक टेबल स्पून पानी डालकर मसालों को भून लीजिए। मसाले भुन गए हैं। हम इसमें छोले ऐड कर देंगे। चम्मच से चला लेंगे और एक से दो मिनट तक इन्हें हम चलाते हुए पकाएँगे। चनों में थोड़ा बहुत पानी है तो ड्राई हो जाएगा और मसाले चनों पर अच्छी तरह से कोट हो जाएँगे। और बस चने तैयार हैं, इन्हें हम सर्व करेंगे। हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसके ऊपर कटी हुई प्याज डालेंगे। ये मैंने आलू को कट करके बॉईल कर लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक और बहुत थोड़ा सा येलो फूड कलर डालकर बॉईल कर लिया है। इन्हें भी चाट में डाल देंगे और इसके ऊपर हम दही डालेंगे। दही को फेंट लीजिए और दो तीन टेबल स्पून पानी मिलाकर थोड़ा सा पतला कर लीजिए। और अब इसके ऊपर हम कुटी मिर्च डालेंगे। ऊपर से हम पापड़ डाल देंगे।
थोड़ी सी प्याज कटी हुई फिर से हम डालेंगे और थोड़ा सा दही भी डालेंगे। कटी हुई धनिया पत्ती से हम इसे गार्निश करेंगे और हमारी चना चाट या छोले चना चाट बन गई है। आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कुछ भी ऐड कर सकते हैं और जो आपको ना पसंद हो उसे हटा भी सकते हैं। आप इसमें हरी चटनी, मीठी चटनी कुछ भी मिलाइए तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस चाट को। और रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.